Hello everyone, welcome back to our channel Billion Education, where we aim to reach and teach billion population. So guys, हम कंटिन्यू कर रहे हैं आपके 12th biology का chapter number 10th human health and disease. तो इसके ऑलरेडी बहुत सारे पार्ट हमने अपलोड कर दिए, हम है towards end of our chapter. इसके बाद एक रह जाता है Addiction, वो हम कर, कर कवर करेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। सो गाइस, इसके पहले जो हमने किया था, बात तो हो गई कि नेक्स्ट में क्या होगा, इसके पहले जो किया था वो था स्टेजेस ऑफ Adolescence के बारे में। ठीक है, तो हमने तीन स्टेजेस देखे थे, फेसेस देखे थे, अर्ली, मिडिल और लेट। आज जो हम देखेंगे कि फिजिकल चेंजेस क्या होते हैं Adolescence के दौरान। Adolescence क्या होता है, ये एज ग्रुप है 12 टू 18 का। सो ग्रोथ स्पर्ट स्टार्ट करते हैं। Growth spurt, physical changes. Growth spurt occurs in both boys and girls. In boys muscle develop and skin become oily. तो स्किन ऑयली, जो भी हार्मोनल सिक्रीशन है वो स्टार्ट हो जाएंगे अब। ठीक है, तो उन्हें याद रखना है। Broadening of shoulders, shoulders broad होते चले जाएंगे। क्रैकिंग ऑफ वॉइस, आवाज फटनी शुरू हो जाएगी। Development of under under arm and chest hairs, pubic hair, facial hair, enlargement of penis and testis. In girls development of breast, widening of hip, क्योंकि वो उन्हें प्रिपेयर करता है प्रेगनेंसी के लिए। दो, ये जो एज में प्रेगनेंसी अटेन होगी उस एज में ये सपोर्ट करेगा। Development of under arm and pubic hair, enlargement of uterus and ovaries. Testis क्या है? मेल गोनाड है, मेल गोनाड, और ओवरीज फीमेल गोनाड है। ठीक है, यूट्रस एंड ओवरी। ठीक है, तो आपको इतना तो आपने टेंथ और इलेवेंथ स्टैंडर्ड में आपने ऑलरेडी पढ़ लिया है। ठीक है, अब sexual development, sex organ mature and enlarge, sexual desire, erection of penis in boys and sperm production. Sperm क्या होते हैं? स्पर्म जब एग से मैच खाते हैं तब डेवलपमेंट होता है जाइगोट का, और जाइगोट अल्टीमेटली डेवलप होता है एम्ब्रियो में, और एम्ब्रियो से नाइन मंथ के बाद बेबी का बर्थ होता है। ठीक है, ejaculation, ovulation, menstruation, initiation of sexual behaviour. ठीक है, जैसे कि ओव्यूलेशन क्या है और मेंस्ट्रुएशन, ओव्यूलेशन के बाद मेंस्ट्रुएशन स्टार्ट होता है। ये आप लोग ने अपने टेंथ स्टैंडर्ड में ऑलरेडी किया था। तो ये सब के बारे में हमने बहुत डिटेल में हमारे टेंथ के चैप्टर में किया हुआ है, ठीक है गाइस। और ये काफ़ी अच्छे से डिटेल में, अगर मैं यहाँ पे करता हूँ तो रिपीटेटिव हो जाएगा आप लोग के लिए भी, और ये कुछ ऐसा है नहीं। सिर्फ आपको याद क्या रखना है, कौन से स्टेज में क्या हो रहा है, जब क्या क्या चेंज है। तो हमने देखा था ग्रोथ स्पर्ट, तो ग्रोथ बढ़ेगी हर जगह, तो कहाँ कहाँ की ग्रोथ, तो मेन में हमने देखा था शोल्डर की, हाइट की, वॉइस फटना, हेयर्स का ग्रो होना under arm and pubic, pubic zone में, प्यूबिक मतलब सेक्सुअल ऑर्गन जोन में। सेम फीमेल का भी सेम था ऐसे ही, लेकिन वहां पे ब्रेस्ट डेवलपमेंट भी होगा और हिप एनलार्जमेंट होगा। तो ये स्टेज में ध्यान रखना है। अब सेक्सुअल डेवलपमेंट के कोर्स में क्या होता है, तो इसमें भी एनलार्जमेंट एंड मैच्योरिटी आएगी। और initiation of sexual behaviour, sexual behaviour initiation क्या होता है, जैसे कि आप मीट आउट करने जाते हो, गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड बनना, ये सब चीजें स्टार्ट हो जाएंगी। सो ये फेज होते हैं कब, Adolescence के दौरान। इमोशनल एंड सोशल चेंजेस, तो इमोशनल चेंजेस भी होंगे और सोशल चेंजेस भी होंगे। तो इसीलिए बोलते हैं कि ये सब चेंजेस बहुत बड़े होते हैं, इसलिए पेरेंट्स को और सोसाइटी को और जो कॉलेज और स्कूल है उनको थोड़ा सा पेशेंट होना चाहिए बच्चों की तरफ, क्योंकि इसी दौरान वो बहुत सारे साइकोलॉजिकल एंड बॉडीली चेंजेस के अंडरगो जाते हैं। और इस टाइम पर अगर गाइडेंस और उनको बेहतरीन बनाने की कोशिश की जाए तो ये बहुत अच्छे कैपिटल साबित हो सकते हैं कंट्री के लिए। दिस इंक्लूड जो इमोशनल एंड सोशल चेंज में स्टैब्लिशिंग ओन आइडेंटिटी, ये लाइन याद कर लीजिए, ये गोल्डन लाइन है जिसे हर कोई बकता है कि इस, इसी, इसी एज में हम पता करते कि मेरी, मेरा वजूद क्या है सोसाइटी में, व्हाट आई एम, मेरा रोल क्या है सोसाइटी में, मेरा खुद की लाइफ के लिए मैं क्या करना। तो ये जो थिंकिंग होती है ये इसी टाइम पे होता है। आप अपना जगह जानते हो, जैसे कि बोलते हैं ना अरे दुनिया वाले ऐसे वैसे, ये इसी टाइम पे आप करते हो, ठीक है। उसके बाद जो स्टेज में तो वो फिक्सेशन होता है, फैंटेसी। फैंटेसी मतलब आपके सपने की दुनिया, ख्याली पुलाव, सब कुछ इसी में होगा। डे ड्रीमिंग, वही दिन में तारे देखना या दिन में सपने देखना। अटेंशन सीकिंग बिहेवियर, आप ऐसे बिहेवियर करते हैं आपका अटेंशन, आप आ, लोगों का अटेंशन आपकी तरफ आए, क्योंकि आप देख रहे हैं, क्योंकि आप क्या करना चाह रहे हो, आप सपने देख रहे हो, दिन में भी सपने देख रहे हो, प्लस उसी टाइम पे आप क्या कर रहे हो, खुद की आइडेंटिटी। तो ये सब चीज़ें क्या करोगे, आपको इसमें कोई ऐसा एक्शन करोगे जिससे लोग आपको नोटिस करना शुरू करें। Emotional instability, full of energy. तो किसी कॉमेडियन ने कहा था कि at the teenage we are happy for nothing, full of rush. हम लोग इवन बोलते हैं ना कि रोड क्रॉस करते तो खुशी हो जाती कि अरे आज फट से क्रॉस कर लिया, तो वो जो एक्साइटमेंट और एनर्जी है वो इसी लेवल पे आती है। सेक्सुअल अट्रैक्शन, गर्लफ्रेंड, अरे लड़कियां अट्रैक्ट होंगी बॉयज़ की तरफ, बॉयज़ अट्रैक्ट होंगे गर्ल की तरफ, और भी बहुत सारी पॉसिबिलिटी हैं जो यहाँ पे डिस्कस किए जा सकते हैं। रैपिड मूड चेंजेस, तो मूड चेंज क्यों? क्योंकि हार्मोन चेंज होते रहते हैं, क्या हार्मोनल रश रहता है, तो एक हार्मोन अगर सप्रेस कर रहा है खुशी को तो दूसरा हार्मोन फट से उसे उठा देता है, तो पल में हंसना पल में रोना इस टाइम पे हो सकता है। कॉन्फ्लिक्ट्स विथ फैमिली, क्योंकि अब आप अपने विचार, आप बोलते हैं ना, अपने आप खुद की इंडिपेंडेंट थॉट सोसाइटी के बारे में सोचते हो, तो आप, आपका कॉन्फ्लिक्ट होगा सो अपने घर वालों का डिबेट होगा, किसी ना किसी पॉइंट पे डिसएग्रीमेंट। ट्वेल्थ के पहले तक पप्पा मम्मी जो बोलते हैं वही फॉलो करते हैं, ज़्यादा डिसएग्रीमेंट नहीं होता है, ठीक है। उसके बाद जो लेवल ऑफ डिसएग्रीमेंट होता है वो बढ़ जाता है, या जो भी रहे, जो समझना, जो फैमिली की ग्रुपिंग रहे, वो सब चेंज होते थे। बिहेवियरल कोड, बिहेवियरल कोड मतलब अब आप जो बोलते हैं ना वेल ड्रेसअप रहना है चाहिए कि नहीं चाहिए, बात कैसे करना है, घर में कैसे बात करना है, या आ, मुझे बिहेवियर चेंज करने की ज़रूरत है या वैसे ही रैंडम रहूँ जैसा हूँ वैसा, तो ये सब चीज़ें चेंज जो होते हैं ये कोड आने लगते हैं कि लॉ आने लगे कि आप ऐसे ही रहने वाले हो, तो जो वैसे ही रहने वाले तो वह नेचुरल रहते हैं। इन्फ्लुएंस बाय पीयर ग्रुप, और ये लार्जली इन्फ्लुएंस होता है पीयर ग्रुप से। सेल्फ एक्सप्लोरेशन, आप खुद के बारे में और जानते जानना जानते जाते हो कि आप क्या पसंद है, आपको क्या नहीं पसंद है। जैसे लोग बोलते हैं ना, अरे मुझे टी बहुत पसंद है, कॉफ़ी पसंद नहीं है, तो ये सब रियलाइजेशन आपको इसी फेस में होता है। जैसे कि बच्चों को देखेंगे तो हम लोग को उनको सब कोई भी वेजिटेबल्स पसंद नहीं होते हैं, लेकिन इस एज में हमको थोड़े थोड़े वेजिटेबल्स पसंद आने लगते हैं, इंटरेस्ट चेंज होते हैं। इसी तरह आप करियर को लेके कि आपको neet करना है कि क्या करना लाइफ में, आप सब चुनना शुरू करते हो, तो सेल्फ एक्सप्लोरेशन होता है। और ऐसा नहीं है कि सब इसी टाइम पे हो जाता है फुल, किसी किसी का कंटिन्यू लाइफ लॉन्ग रहता है, लेकिन ये जो इतने सारे चीज़ें इतने अमाउंट में जो चेंज हो रही है उसका जो लेवल है इस एज में ज़्यादा होता है। एंड इवैल्यूएशन, तो आप खुद को इवैल्यूएट भी करते हो कि आप उतने लायक हो कि नहीं हो, खुद को डाउट करते हो, इसीलिए गाइडेंस की ज़रूरत होती है, इसीलिए आपको टीचर्स की ज़रूरत होती है, पेरेंट्स को गाइडेंस की, मतलब पेरेंट्स होते हैं जो गाइड करते हैं कि लाइफ के वो स्टेज वो देख चुके हैं। फॉर्मेशन ऑफ न्यू रिलेशनशिप, दोस्ती बनती जाती है। इवन आप लोग नए नए दोस्त कैसे, जैसे कि रैंडम कोई रोड पे है आपका पान वाला हो गया या कोई भी होगा, उनसे आपके रिलेशन बनते जाएंगे, क्योंकि आप सोसाइटी में अपने बोलना आइडेंटिटी बनाना चाह रहे हो आप। एंड पीयर प्रेशर आएगा। पीयर प्रेशर मतलब दोस्त लोग बोलेंगे क्या है यार शी, अभी तक तू बाइक नहीं चला पाता या नहीं चला पाती है, क्या किया ज़िंदगी में, तो, तो उनका कुछ ना कुछ उनके वजह से आप में चेंजेस कि अरे पढ़ाई करता, पढ़ाई कौन करता अभी, अभी तो मज़े करते हैं सब लोग ऐसे, तो इनका प्रेशर आना शुरू हो जाएगा। ये सब हो रहा है किसमें, Adolescence में, ठीक है। अब अब जो नेक्स्ट प्रॉब्लम है जो बहुत इंपॉर्टेंट, जिसके लिए ये टॉपिक को मैंने ग्रेट डिटेल में रखा है, वो है Mental Health And Adolescence. इसी टाइम पे जब हार्मोनल रश हो रहे हैं तो हार्मोन कौन रिलीज करता है, ब्रेन।
पर्टिकुलरली सब ब्रेन मैनेज करता है। बॉडी की ग्रोथ कौन मैनेज करता है? ब्रेन। फिर सोसाइटी में आगे ग्रोथ कर मुझे रिलेशन रखना है कि नहीं, कौन डिसाइड करता है? ब्रेन। फैमिली के साथ रिलेशन, पीयर ग्रुप के साथ रिलेशन कैसा, कौन डिसाइड करता है? ब्रेन। ठीक है गाइस, आ, मुझे कैसा सोचना है, कैसा मुझे रहना है, ये सब ब्रेन। इसलिए ब्रेन पे इस टाइम पे बहुत ज़्यादा चेंजेस आएंगे। ठीक है, मेंटल बोल सकता हूँ, ब्रेन नहीं बोलना चाहिए मुझे, मेंटल। ठीक है, ये सब चीज़ें आपके मेंटल हेल्थ को या तो इम्प्रूव करेंगी या तो ख़राब कर सकती हैं। ये बहुत टाइम तक, बहुत टाइम तक, इवन रूरल एरियाज़ में, गांव में लोग अभी भी रियलाइज़ नहीं करते कि ये स्टेज ऐसा होता है जहाँ पे बनने या बिगड़ने का पॉइंट रहता है कि या तो बनेगा तो पूरा बन जाएगा या तो बिखरेगा तो पूरी तरह से बिखर जाएगा। वो लाइफ के दूसरे स्टेज में भले सुधरे ना सुधरे, मैं बोल रहा हूँ सक्सेस से लेना देना नहीं है इसका, लेकिन अगर सकम हो गया मेंटल प्रेशर को, मेंटल प्रेशर को सकम हो गया मतलब उससे दब गया, तो फिर उससे ज़िंदगी ख़राब हो गई। ये चाहे एजुकेशन से रिलेटेड हो या आपके सोसाइटी से रिलेटेड हो या गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड से या मदर फादर से रिलेटेड हो, किसी भी चीज़ से हो, अगर सप्रेशन आ रहा है, ठीक है, तो ये चीज़ आपको ज़िंदगी भर हार्म करेगी। Many of emotional and social changes have implication on the mental health. तो वही मैं बोल रहा था, इमोशन और देखिए मैंने लिंक किया था ना ऊपर, उसका मेंटल हेल्थ से लेना देना होता है। Most of the mental health issue that people confront as adult begin to appear in adolescence. तो बहुत सारे चीज़ें जो इरिटेशन के होते हैं, जो गुस्सा होता है, ये सब का सब इसी टाइम पे डेवलप होता है। तो हम बोलते हैं ना कि बचपन में जो चीज़ें रहती है वो याद आती हैं, वो सब ठीक है, उसका इम्पैक्ट लेवल अलग है। ये Adolescence वाला जो एज है उसका इम्पैक्ट बहुत अलग होता है। अल्टीमेटली अब आप, क्योंकि Adolescence के बाद आप एडल्ट बनने वाले हो, adult like full of responsibility, career oriented, family oriented, आप, आप अलग फेस में जाते हो, तो आपकी बुनियाद एक मस्ती से, कंफ्यूजन से आगे बढ़ के आप सोल्यूशन की तरफ जा रहे हो, तो ये पूरी बुनियाद यही दोनों कायम करते हैं और उसमें सबसे नज़दीक का है Adolescence. तो इसका इम्पैक्ट चाहे अच्छी चीज़ें हो चाहे बुरी चीज़ें, बहुत ज़्यादा पड़ता है। The mental health implication includes confusion, irritation, moodiness, frustration, nausea, less concentration, hyperactivities, anger, effects on the lifestyles like obesity, addiction, accident leading to ill health. मतलब जो भी प्रॉब्लम आप देख रहे हैं, जो भी चीज़ें हैं, वो सब हो सकती हैं। ओबेसिटी मतलब मोटापा आपको पता है, Addiction मतलब आ, सिगरेट, दारू, ये सबसे जो हम लोग आते हैं इसके कांटेक्ट में, इसी एज में आते हैं। कोई दस साल का बच्चा जनरली आप सिगरेट पीते नहीं देखोगे जब तक कि मतलब समझ लो बहुत ज़्यादा खराब चीज़ें ना हो। वो डेयर करता है सब चीज़ें करने के Adolescence वाले एज में। एक्सीडेंट्स, क्योंकि हार्मोनल रश रहता है तो ज़िंदगी को मतलब एक, एक अलग स्पीड से लोग देखते हैं, तो उसमें आ, आपको मालूम है कि अब रश हो रहा है तो हर जगह से रश हो रहा है, तो कंसंट्रेशन लेवल उतना नहीं होता और एक्सीडेंट होने के चांसेस हैं। तो ये सब के सब इसी एज में होते हैं। Mental illness is in fact is in terms of different forms of depression.
डिप्रेशन मतलब क्या, हर चीज़ में निगेटिव सोच रह रही है, लो लो फील कर रहे हैं, ठीक है, हमेशा लो, हर पॉजिटिव चीज़ में भी निगेटिव दिखा रही है। देखिए एक अप्रोच भी होती है, जैसे पेसिमिस्टिक और ऑप्टिमिस्टिक, वो अप्रोच है, वो एडल्ट लोग के लिए ठीक है कि हर चीज़ में डाउट करता है ये इंसान या ये लड़का या लड़की, वो अलग चीज़ है। लेकिन ये एज में डिप्रेशन में हमेशा म-, कुछ करने का मन नहीं कर रहा है, लाइफ लग रहा है, एक होता है अब इसको कुछ करने का मन नहीं, इसको लेजीनेस से नहीं जोड़ना है, ठीक है, लेजी लोग अलग हैं। वो मैं क्या बोल रहा हूँ कि ये कंफ्यूजन वाली कंडीशन है, टेंशन होगा, ज़्यादा ज़्यादा आराम कर लिया टेंशन होगा, ये सब चीज़ें, तो ये सब चीज़ होगा तो इसे बोलेंगे डिप्रेशन। लाइक इंसोम्निया, नींद ना आना एंड लॉस ऑफ एनर्जी, ये सब फील करने लगे। और हमेशा कोई बोल दे यार तुम तो जल्दी थक जा रहे हो, तो फिर उसमें ही बुरा लगेगा, कुछ ना कुछ हमेशा सोल्यूशन की तरफ नहीं जाएंगे। अगर ये ग्राफ है तो ग्राफ नीचे नीचे ही जाता रहेगा, तो ऐसा नहीं है ये परमानेंट, इसे ठीक किया जा सकता है, इसे ठीक किया जा सकता है। दस मेंटल इलनेस, डिसऑर्डर और इनफेवरेबल चेंजेस। अच्छा गाइज आपको बता दें, ये डिप्रेशन कई कई बार इतना ज़्यादा हावी हो जाता है कि पूरे बॉडी फंक्शन को भी खराब कर देता है। आपके धीरे धीरे मेंटल प्रेशर पूरे बोलते हैं ना, जैसे कैंसर की तरह, एक कैंसर कैसे एक सेल पूरे बॉडी को कवर करने लगता है, इसी तरह से ये एक, अ, जो डिप्रेशन का पॉइंट है ये पूरे आपके पूरे बॉडी को अफेक्ट करने लगेगा। अल्टीमेटली आपका दिमाग तो ठीक, मतलब जैसे कि बोलते हैं ना कि वो डिप्रेसिव हो चुका है, बॉडी भी, आ, फंक्शन, फंक्शनैलिटी अपनी कम करना शुरू कर देगी और इससे आपका बॉडी लॉस भी होगा। तो जब तक इंसान अगर बहुत टाइम तक रिकवर नहीं कर रहा है, तो जब जब वो रिकवर किया समझो दस पंद्रह साल बाद, तब तक उसका बॉडी गिव अप कर चुका होगा, तो उसे और दिक्कत आएंगी। इसलिए इसे जल्दी से जितना ठीक कर पाए उतना अच्छा रहता है। इनफेवरेबल चेंजेस एसोसिएटेड विथ साइकोलॉजिकल और बिहेवियरल मैनिफेस्टेशन। तो किसका होता है साइकोलॉजी? साइकोलॉजी जानते हैं आप लोग की मेंटल कंडीशन होती है, वो किसकी वजह से अराइव होती है? आपके वेरियस हार्मोन्स की वजह से और सोसाइटी, दो चीज़ के, बाहर का एनवायरनमेंट और मेरे अंदर का एनवायरनमेंट, ये दोनों के बीच में जो भी चीज़ मुझे हमेशा इरिटेशन और कंफ्यूज करते रह रही है और प्रोडक्टिव चीज़ें जो सोसाइटी कर रही है उससे मुझे नीचे कर रही है, तो वो डिप्रेशन का एक कारण है। और बिहेवियरल मैनिफेस्टेशन, तो उसके अकॉर्डिंग जो मैं बिहेवियर या जैसे मैं बिहेव कर रहा हूँ और जैसे मैं दूसरे को बिहेव करता देखता हूँ और मैं जैसे बिहेव करता हूँ, तो ये सब का लेना देना होता है किससे? डिप्रेशन और मेंटल इलनेस से। अगर वो खरा, जो लार्जर आउटकम क्या, लोग हमेशा प्रोडक्टिव रहते हैं, रश रहता है, जैसे हार्मोनल रश कुछ बच्चे पढ़ाई के लिए यूज़ करते हैं, कुछ बच्चे यहाँ डायग्राम ड्रॉ करते हैं, ड्राइंग बनाते हैं, कुछ बच्चे इंजीनियरिंग का सपना देखते हैं, कुछ neet का देखते हैं, ये सब भी होते हैं। ये लार्जर सोसाइटी वाले सब ऐसे ही करते हैं, हमेशा अचीवमेंट की तरफ देख रहे हैं, ठीक है। दीज आर ब्रॉडली, और ये देखिए इतने लोग अचीवमेंट की तरफ देख रहे हैं और कोई एक है जो अचीवमेंट की तरफ नहीं देख रहा है, उसको पता नहीं है, तो वह इनको देख के डिप्रेशन में जाता है, तो बोलता है अरे ये क्या चालू है, तो वो खुद को कंपेयर कर करके कर करके अल्टीमेटली खुद का एग्जिस्टेंस गायब कर रहे हैं।
ये दिक्कत है एक्चुअली। ऐसा नहीं बोल रहे हम लोग कि जो लो है, ये लो जो है एनर्जी में, ये कभी कुछ नहीं करेंगे, नहीं करेंगे ये लोग, क्या मालूम इनसे आगे निकल जाएं, लेकिन ये स्टेज में अगर 100 लोग इससे इन्फ्लुएंस्ड हैं तो 90 लोग का नुकसान ही होता है, सिर्फ 10 लोग इससे बच पाते हैं और ज़िंदगी भर आगे निकल पाते हैं, ठीक है। These are broadly classified as either psychos और न्यूरो। साइको बोलते हैं ना, साइको अचानक से अरे ये क्या साइको है, तो वो लोग ही हैं। साइकोज इंक्लूड डिल्यूजन, मतलब क्या, चीज़ों को वो एक्सेप्ट नहीं करते, उसमें रह, किसमें डायलेमा में रहते हैं, रियलिटी न जानना, ठीक है, सच्चाई न जानना, डिल्यूजन रहना। हेलुसिनेशन, हेलुसिनेशन मतलब क्या, आपको चीज़ें जैसी न है वैसे दिखना। Disturbance in the thinking process, अगर समझिए अगर केमिस्ट्री का क्लास चालू है, कुछ केमिस्ट्री के टर्म फिजिक्स वाले टीचर ने यूज़ कर दिए और वो केमिस्ट्री का टर्म उसको भले आता रहे लेकिन क्लब नहीं कर पाया, तो ये एक दो बार नहीं, हर क्लास में ऐसे होता है, कुछ चीज़ों को यहाँ नहीं, ऐसे नहीं, ऐसे, और कन्फ्यूजन की तरफ हमेशा जाते हैं, ठीक है। ऐसे बहुत सारे कॉन्सेप्ट कंफ्यूजिंग होते हैं तो वो अलग इशू है, लेकिन ये जो लिंकिंग का प्रोसेस हुआ, ये सब चीज़ कनेक्ट करना, ये इतने स्मूथ नहीं कर पाते ये लोग। हेलुसिनेशन मतलब समझे दुनिया का कुछ का कुछ देखना, जैसे कि जैसे बता हेलुसिनेशन का अचानक से कलर पॉप हो, जैसे कि अगर किसी ने हेलुसिनेशन का सिम्टम्स देखा रहेगा तो क्या होता है, जैसे भांग के सिम्टम्स क्या होते हैं, कलरफुल दुनिया दिखना, अचानक से पॉपअप होने लगना, पूरा हेड स्लो काम करना शुरू करना, ये सब हेलुसिनेशन के सिम्टम्स है। तो वैसे करना शुरू करते हैं। डिल्यूजन रहते हैं, रियलिटी को एक्सेप्ट नहीं करते कि ऐसा नहीं है। आ, उनको जैसे कि अगर आ, कुछ लग गया, जैसे कि उनको कुछ इंजरी हो गई है, तो डिल्यूजनल डिल्यूजनल रहेंगे कि नहीं कुछ हुआ नहीं है, ऐसा कुछ बड़ी बात नहीं है, जबकि वो डैमेज बहुत बड़ा है। तो सोचिए इस लेवल का कंफ्यूजन रहता है। द साइकोज लीड टू, तो ये जो साइकोजेज हैं इनको बोल रहे हैं lead to Alzheimer disease, schizophrenia, ये ब्रेन के कंडीशन जब हम लोग ये चैप्टर पढ़ेंगे हमारा नर्वस सिस्टम तो उसमें हम लोग देखेंगे। डिप्रेसिव साइकोसिस, amnesia, loss of memory, bulimia, extreme over indulgence in the food. तो लोग बोलते हैं ना मैं टेंशन में और खाता हूँ या खाती हूँ, वही है, उसे कहते हैं बुल नाम से है बुलीमिया। एंग्जाइटी, एंग्जाइटी क्या होती है, फियर और एप्रीटेंशन। फियर मतलब क्या, आ, वो बोलते हैं ना कि मन अंदर से खलबला रहा है, वो सब उसी को एंग्जाइटी बोलते हैं। कुछ काम करने जाने से पहले ही धड़कनों का बढ़ जाना या फिर बहुत ज़्यादा अनईजी हो जाना, डरना कि क्या होगा क्या नहीं, इसी को बोलते हैं एंग्जाइटी। और एंग्जाइटी बहुत सारे लोगों को रहती है। Anorexia nervosa, emotional aversion to food, मतलब क्या, इसमें खाना कम हो जाता है, ठीक है।
एवर्जन मतलब खाने की तरफ न जाना। क्यों हो सकता है? क्योंकि इनको लगता हो कि आ, खाना एक्चुअली छोड़ना शुरू कर देते हैं, खाने का मन नहीं करता ये सब। दूसरी चीज़ क्या होती है कि आ, सोचते हैं कि वेट गेन कर लेंगे, कि हम वेट गेन कर लेंगे, तो ये सब चीज़ें होती हैं। Depression, sadness, inactivity, reduce to enjoy life, ठीक है, एक्सेट्रा, ये सैड डिप्रेशन होता है। और neurosis include schizophrenia, illusions and hallucination. Neurosis मतलब क्या? न्यूरॉन लेवल पे, आपके न्यूरॉन लेवल पे बीमारी। साइकोसिस मतलब क्या? साइकोलॉजी पे लेवल पे जो बीमारी है, साइकोलॉजी। साइकोलॉजी क्या होता है? देखिए एक सेकेंड, न्यूरोसिस वेरियस साइकोलॉजी, साइकोलॉजी बहुत सारे, एक ब्रेन इसका काम, साइकोलॉजी जब पढ़ते हैं तो ब्रेन एक पार्ट रहता है हार्मोन में, लेकिन ज़्यादातर part outside of the body भी रहता है, आउटसाइड ऑफ द बॉडी भी। लेकिन जब ये पढ़ाई करते हैं तो इसमें क्या रहता है? सिर्फ और सिर्फ आपके दिमाग का, your mind का, ब्रेन का डिसफंक्शन, ठीक है, वो चीज़ पढ़ते हैं हम लोग। और वहीं पे साइकोलॉजी में आउटसाइड द बॉडी का भी इन्वायरमेंट पढ़ा जाता है। Adolescence is thus characterized by number of cognitive, emotional, behavioral, physical and attitudinal changes which may lead to positive personality development, ठीक है, depending upon the relation with parents और the other condition. तो देखिए बहुत सारे कंडीशन के पॉजिटिव ले सकता है, to conflict to and to conflict to other side, और या तो अलग कंडीशन भी हो सकती है कि पूरा निगेटिव हो जाए, ठीक है, किसी किसी का पॉजिटिव होता है। ये बोला कि जब निकलते हैं लोग तो इसमें मैक्सिमम पॉपुलेशन जैसे कि सौ में से जैसे जनरल फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा लोग हमेशा सिक्सटी सेवेंटी परसेंट निकल ही जाते हैं। इस एज में इतनी परेशानी होती है, कुछ कुछ लोग को परेशानी होती है, लेकिन क्या सोसाइटी जैसे बोलते हैं जब बहुत ज़्यादा लोग ना इस कम अमाउंट वाले लोगों को जब सोचते हैं कि अरे ये कैसे, हम लोग ये इससे सफ़र ही नहीं किए, ऐसा कुछ होता ही नहीं है, <clears throat> तो फिर वो लोग इनसेंसिटिव हो जाते हैं इन लोगों की तरफ, और वो दिक्कत भरा है। और वो जो इनसेंसिटिव हैं लोग, जो ये समझ नहीं पा रहे कि ये कोई प्रॉब्लम में गुजर रहा है, उनके वजह से ये डिप्रेशन कंटिन्यू रहता है और वो अल्टीमेटली बता बोलना चाहिए लेकिन सुसाइड और या तो डिस्ट्रक्शन की तरफ हमेशा ले जाता है। इसलिए इसे इतना बोलते ना इंप्रेशन दे के चैप्टर में डाला गया आप लोग के। पहले जो बुक्स थे उसमें सिर्फ Adolescence एक छोटा सा टॉपिक रहता था, मेंटल हेल्थ की बात ज़्यादा नहीं की जाती थी। बोलते थे कि बहुत सारे चेंज आते हैं, लेकिन इतने डीप लेवल में नहीं की जाती थी कि कौन से डिजीज़ होते हैं, क्या क्या सिम्टम्स हैं। वो क्या चाहते हैं, इसी बहाने लोगों को अवेयर भी कराना चाहते हैं। इसलिए आपके टेंथ स्टैंडर्ड में ये सब सारी चीज़ें डाली नहीं गई, ये डाली गई आपके ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में। वहाँ के Adolescence का मतलब क्या होता है, हैप्पी हैप्पी वाला माहौल बताते हैं, चेंजेस बताते हैं थोड़े थोड़े, मेंटल लेवल का प्रॉब्लम नहीं बताते वहाँ पे।
ठीक है, ये सब चीज़ें ये डीप में है आपको। तो आगे बढ़ते हैं। In fact they view their friends peer group more, एक second, important influential than their parents. अच्छा, ये लाइन का मतलब था कभी-कभी पेरेंट्स के साथ अपना जैसे कि डेवलपमेंट था कि पेरेंट्स के साथ और इनके साथ रिलेशन अच्छा रखते हैं, या तो कभी-कभी पेरेंट्स के साथ, आ, रिलेशन खराब होते हैं। और कई बार देखा गया कि उसमें सब लोग क्या करते हैं कि जो आउटसाइड द एनवायरनमेंट है, आउटसाइड द एनवायरनमेंट है वो ज़्यादा इन्फ्लुएंस करते हैं। आउटसाइड द एनवायरनमेंट मतलब घर से बाहर वाले जो ग्रुप हैं, पीयर ग्रुप, जो फ्रेंड्स हैं, वो सब ज़्यादा इम्पैक्ट डालते हैं। This may lead to various kinds of addiction like smoking. तो देखिए बाहर से अगर अच्छी चीज़ें आ रही हैं, जो भी सीख रहे हैं, खराब चीज़ें भी तो सीखेंगे, तो उसमें से स्मोकिंग, टेकिंग ड्रग्स बहुत इंपॉर्टेंट है। आज जो जैसी न्यूज़ चालू है सब मीडिया में, ये तो बहुत हो गया है। और इसमें सबसे बड़ा रोल है एक्चुअली मीडिया का, सोशल मीडिया का। यूएस जैसी कंट्री से ज़्यादा लोग इन्फ्लुएंस होते जा रहे हैं और वहाँ पे ये कल्चर बहुत पहले से बर्बाद कर चुका है। अब हमारे इंडिया में भी इसे सो कॉल्ड कूल करके दिखाया जा रहा है। Treatment, treatment of such disorder should be preferentially with non pharmacological approach with due respect to right of children. मतलब क्या, दवाओं का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए इसमें ज़्यादा, ठीक है। तुरंत ऑपरेशन सीजर वीजर लेके नहीं बैठ जाना चाहिए कि चलिए इनका दिमाग ठीक करें। इसे दिमाग जो लेवल, जो जैसे कि बोलते हैं ना, जैसे कि हार्मोनल रश है, इसे कंट्रोल किया जा सकता है बाय सम स्टेप्स लाइक उनको कंसल्ट करो बार बार, योगा करने को बोलो, आ, और सारी चीज़ें, फिजिकल एक्सरसाइज हुआ, दौड़ना, रनिंग हुआ, जो चीज़ पसंद है उस पर फोकस करना शुरू करना, कॉन्फिडेंस रिबिल्ड करना, सोसाइटी में उन्हें वापस लाना, रादर देन तुरंत दवाओं का इस्तेमाल करना। दो डिप्रेशन की दवाएं आती हैं, लोग यूज़ भी करते हैं, लेकिन वो ऐसा डिप्रेशन नहीं करते डाउन आपका, वो उस मोमेंट के लिए आपको रिलैक्स करते हैं, उसके बाद फिर से वो कंटिन्यू होता है और, और डीप हो जाता है। तो इसलिए डिप्रेशन का सो कॉल्ड दवा नहीं है कोई, ठीक है। WHO has recommended evidence based guidance under the mental health gap action program Mahagap. Maharashtra में रहता है इसे महागैप बोल देते हैं, ठीक है। तो हमारी सोसाइटी में क्या है, महागैप है, किसमें, एडोलेसेंट और एडल्ट के बीच में लोग समझ नहीं पा रहे हैं। देखिए एडल्ट हमारे आगे निकल चुके हैं, लेकिन फिर भी वो प्रॉब्लम को रिकॉग्नाइज नहीं करते, क्योंकि उनके जो पुराने लोग थे वो लोग बोलते थे कि अरे ये सब क्या है, तो उनको भी लगता है कि हाँ ये ऐसे एक्चुअली इसको ऐसे ही ठीक किया जाता है। लेकिन अब पूरा वर्ल्ड वाइड पता कर चुके हैं कि सॉफ्ट पावर से अच्छे तरीके से बिठा के बत-, बताने से ज़्यादा तेज़ी से समझते हैं रादर देन डांट के आप समझाओ चीज़ों को, ठीक है गाइस। तो ये हो चुका है। अब आपको एक और चीज़ बताऊंगा कि इंडिया में निमहंस है, निमहंस, इसे गूगल करना आप, ये बैंगलोर बेस्ड है, बैंगलोर बेस्ड एशिया का सबसे बड़ा हॉस्पिटल है। एशिया का सबसे बड़ा हॉस्पिटल कहाँ के लिए, Adolescence के लिए।
वहाँ पे इसका रिसर्च Adolescence को सोचिए, पहले इंडिया में ऐसा कुछ नहीं होता, लेकिन ये वहाँ पे इनके लिए रिसर्च करना और वहाँ पे योगा, ऐसे भले आपको लग रहा है कि सर ये भी योगा करने को ही बोल रहे हैं, लेकिन वहाँ पे प्रॉपर मेथड्स हैं जैसे कि कैसे इंप्रूवमेंट की जा सके। तो किसी को भी कौन से भी लेवल पे मेंटल हेल्थ की कोई भी दिक्कत होती है वो सीधा निमहंस को अप्रोच कर सकते हैं। ऑनलाइन अपॉइंटमेंट्स भी अवेलेबल हैं और फिजिकली भी जा सकते हैं वहाँ पे। स्टेइंग का टाटा शायद से टाटा ग्रुप ऑफ ट्रस्ट ने वहाँ पे रेसिडेंट का भी रिसाइड करने के लिए आपको फैसिलिटी दे के रखी है ताकि आप रिसाइड करके चेक करा पाओ। अच्छे लोग हैं वहाँ पे, हेल्पफुल लोग हैं, तो ऐसा नहीं है। और ये बहुत बड़ा हॉस्पिटल है खुद में एक, ठीक है। तो ये इंडिया का है, लेकिन इसे डालना चाहिए था यहाँ पे, लेकिन वो लोग डाले नहीं, ठीक है गाइस। तो इसके बाद का जो पार्ट है वो है Addiction का। सो Addiction को सब लोग सोचते हैं कि कोई एक है जिसको मार के हटा सकते हैं, लेकिन ये भी मेंटल लेवल पर अफेक्ट करता है, ये मेंटल लेवल पे इफेक्ट है एक्चुअली। तो इसका इलाज भी उसी तरीके से होना चाहिए। तो हम लोग इसको कवर करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। सो गाइज मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन अगर आपको अगर ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे लाइक करिए, तभी आपका सपोर्ट हमें मालूम पड़ता है, और इसे अपने दोस्तों में शेयर भी करिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, have a great and nice day ahead.